खापा थाना अंतर्गत गुमगांव खदान में रविवार को डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जयंती के उपलक्ष्य में शोभा यात्रा के दौरान निर्मित हुई तनावपूर्ण स्थिति को लेकर पुलिस अधीक्षक हर्ष पोद्दार ने सख्त रुख अपनाते हुए दो पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया और संपूर्ण मामले की जांच के आदेश दिए। रविवार को घटी घटना की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक पोद्दार ने खापा पुलिस स्टेशन को भेंट दी। पुलिस अधीक्षक द्वारा पहले ही आदेश दिया गया था कि शोभा यात्रा के दौरान किसी प्रकार का बल प्रयोग नहीं करना है, लेकिन जांच में पता चला कि आदेश का उल्लंघन हुआ है। इसलिए पुलिस अधीक्षक ने खापा थाने के पुलिस उप निरीक्षक मिलिंद गेडाम और अमलदार गणेश बगनोरे को सस्पेंड करने का आदेश दे दिया। इस मामले में प्राथमिक जांच के आदेश भी SP ने दी है। उन्होंने चेतावनी दी है कि इस घटना को लेकर कोई भी जातिवाद न करे और सोशल मीडिया पर भी इस विषय को लेकर कोई भी पोस्ट या वीडियो वायरल न हो। ऐसा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जानकारी के अनुसार रविवार को डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जयंती के उपलक्ष्य में निकाली गई शोभा यात्रा के दौरान न्यायालय के निर्देशानुसार पुलिस डीजे बंद करवा रही थी। शोभा यात्रा में करीब 150 से 200 नागरिक शामिल थे। खापा के पुलिस उप निरीक्षक मिलिंद गेडाम और अमलदार गणेश बगनुरे डीजे बंद करने का प्रयास कर रहे थे। उन्होंने इसके लिए कथित रूप से अधिक बल का प्रयोग किया, जिससे वहां पर तनाव की स्थिति निर्माण हो गई। पुलिस और लोगों के बीच हाथापाई होने से एक युवक मामूली रूप से जख्मी हो गया। शोभा यात्रा में मौजूद लोगों ने थाने का घेराव किया।
इसमें ऑलरेडी कल एक प्रेस नोट इशू की गई है। ब्रीफ में ये है कि एक डीजे को बंद करने के लिए दो पुलिस वालों और एक मेरुनुक के बीच में झटापटी हुई, जिसमें एक व्यक्ति जो है वो ज़ख्मी हुए। इसमें ऑलरेडी स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस दिए गए थे सुबह को ही कि चलते हुए मेरुनुक को रोका ना जाए और अगर उसमें साउंड पोल्यूशन गाइडलाइंस की कोई वायलेशन हो रही है तो स्टेशन डायरी में एंट्री कर करके बाद में गुना भी दाखिल किया जा सकता है। इसको मद्देनज़र रखते हुए जो क्राउड आई थी खापा पुलिस स्टेशन में, उस समय मैंने उनसे खुद मिला और फिर उनके मसले का समाधान कर करके फिर वहाँ पे कोई लॉ एंड ऑर्डर जो है वो वहाँ पर शांत की गई। दो लोगों को सस्पेंड किया गया है, एक पीएसआई और एक कर्मचारी।
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।